हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप देख रहे हैं नथिंग इम्पॉसिबल यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग UGC NET first paper में टीचिंग एप्टीट्यूड यानी कि शिक्षण अभिवृत्ति से प्रैक्टिस सेट नंबर दो को देखने वाले हैं। इससे पहले हम लोगों ने प्रैक्टिस सेट नंबर वन को देखा था, जिसमें पंद्रह महत्वपूर्ण क्वेश्चन को हम लोगों ने डिस्कस किया था, देखा था। ये सभी क्वेश्चन जो है नए पैटर्न नए पैटर्न के अकॉर्डिंग है और इसके साथ ही साथ आपको प्रीवियस ईयर के टीचिंग एप्टीट्यूड के जो भी क्वेश्चन हैं वो भी आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि आप कोशिश करें कि इसको टेस्ट की तरह अटेम्प्ट करें। मैं क्वेश्चन को रीड कर दूंगा, फिर उसके बाद आंसर मैं बताऊंगा, लेकिन कोशिश करें कि आप अपने से इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में देने का प्रयास करें। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से हमले रिक्वेस्ट है कि अगर आप नए व्यूअर हैं तो चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है इस प्रकार से आप उसको प्रेस कर लें, क्योंकि इस चैनल पर लगभग सभी एग्जामों की जो है प्रिपरेशन कराई जाती है। अब मैं कोशिश करूंगा कल से करंट अफेयर के वीडियो जो है आपको प्रोवाइड करूंगा, क्योंकि करंट अफेयर भी जो है आपसे पूछे जाएंगे first paper में। करंट अफेयर एक ऐसा टॉपिक है जो सभी एग्जामों में पूछा जाता है, सभी एग्जामों के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पाँच से छः क्वेश्चन करंट अफेयर के हर एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और पहले क्वेश्चन को देखते हैं। <clears throat> पहले क्वेश्चन में दिया गया है कि निम्नलिखित शिक्षण स्तर में से कौन सा स्तर कक्षा के पर्याप्त वातावरण के लिए खुला और स्वतंत्र होना आवश्यक है। तो पहला ऑप्शन इसमें दिया गया है स्मृति स्तर, दूसरा ऑप्शन दिया गया है बोध स्तर, तीसरा ऑप्शन है चिंतनशील स्तर और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त में से सभी। तो इसमें से सही आंसर आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, चिंतनशील स्तर। क्वेश्चन में पूछा गया है कि इन सभी में से शिक्षण स्तर में कौन सा स्तर कक्षा के पर्याप्त वातावरण के लिए खुला और स्वतंत्र होना आवश्यक है। चिंतनशील स्तर यानी कि जहाँ पे बच्चा जो है या विद्यार्थी है जो अपने तर्क को मतलब अपने हिसाब से चीज़ों को सोचता है और समझने का प्रयास करता है, तो यहाँ पर जो है क्लास का वातावरण या इन्वायरमेंट है खुला और स्वतंत्र होना चाहिए विद्यार्थी या स्टूडेंट के लिए। तो आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है इसमें, उसको भी देखते हैं। अगले प्रश्न में दिया गया है कि पाठ्यक्रम शब्द का अर्थ क्या होता है। पूछा जा रहा है कि पाठ्यक्रम शब्द का सही अर्थ क्या होगा इन चारों ऑप्शन में से। पहला ऑप्शन है एक शैक्षणिक संस्था के द्वारा अध्ययन के विषय की पेशकश करना। दूसरा है शैक्षणिक संस्थानों के द्वारा निर्धारित लक्ष्यों को प्राप्त करने हेतु सीखने और अन्य अनुभवों का आयोजन करना। तीसरा दिया गया है विभिन्न विषयों में निर्धारित पाठ्यक्रम, व्यवहारिक पाठ्यक्रम और परियोजना प्रबंध।
चौथा दिया गया है शिक्षा स्तर को आहारता प्राप्त करने के लिए सिद्धांत और व्यवहारिक पाठ्यक्रम पूरा करना। तो इसमें से हमें सही जवाब बताना है कि पाठ्यक्रम शब्द का सही अर्थ इन चारों ऑप्शन में से क्या होगा। इसका सही जवाब होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, शैक्षणिक संस्थानों के द्वारा निर्धारित लक्ष्यों को प्राप्त करने हेतु सीखने और अन्य अनुभवों का आयोजन करना जो है पाठ्यक्रम शब्द का सही अर्थ आपका होगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा होगा प्रश्न नंबर तीन, उसको भी देखते हैं। संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र का वर्गीकरण निम्न में से किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? पूछा जा रहा है हमें कि इन चारों ऑप्शन में से संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र का वर्गीकरण किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था। पहला ऑप्शन दिया गया है बेंजामिन एस ब्लूम के द्वारा, दूसरा ऑप्शन है स्किनर महोदय के द्वारा, तीसरा ऑप्शन है आपका कर्थवहल के द्वारा और फिर चौथा ऑप्शन है सिम्पसन के द्वारा। तो इसमें से सही जवाब हमें बताना है। तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा हमारा वो है आपका option number A, Benjamin S Bloom के द्वारा जो है संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र का वर्गीकरण प्रस्तुत किया गया था। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा होगा प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पहले से सीखी गई सामग्री का उपयोग करने को प्रतिबिंबित करता है? तो इसका जो ऑप्शन हमारा दिया गया है अवधारणा, जिसको कॉन्सेप्ट बोलते हैं इंग्लिश में, दूसरा दिया गया है अनुप्रयोग, तीसरा दिया गया है ज्ञान, चौथा दिया गया है विश्लेषण। अनुप्रयोग को इंग्लिश में एप्लीकेशन बोलते हैं और फिर नॉलेज बोलते हैं ज्ञान को, और चौथा जो ऑप्शन है एनालिसिस बोलते हैं विश्लेषण को। तो इसमें से सही जवाब बता, सही जवाब आपको बताना है, पूछा जा रहा है इसमें। फिर से क्वेश्चन मैं पढ़ देता हूँ। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पहले से सीखी गई सामग्री का उपयोग करने को प्रतिबिंबित करता है? तो इसका जो सही जवाब हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अनुप्रयोग। अनुप्रयोग हमारा क्वेश्चन नंबर चार का सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित में से संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र का उच्चतम स्तर कौन सा है इन चारों ऑप्शन में से? पहला दिया गया है संश्लेषण, दूसरा दिया गया है, सॉरी यहाँ पे टाइप में थोड़ा सा मिस्टेक है, यहाँ पे ऑप्शन सी मेंशन हो गया है जबकि बी यहाँ पर, तो मैं चारों ऑप्शन पढ़ देता हूँ, जो करेक्ट आंसर होगा आप उसको बता दीजिएगा। तो पहला ऑप्शन है आपका संश्लेषण, दूसरा है धारणा, तीसरा है मूल्यांकन, चौथा है विश्लेषण। तो इसमें से आपको सही जवाब देना है।
तो इसका जो सही जवाब हमारा हो जाएगा वो है ऑप्शन डी, यानी कि मूल्यांकन। यहाँ पे टाइप में मिस्टेक है, ऑर्डर्स मैंने थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, लेकिन यहाँ पे आप मूल्यांकन, आप इसका राइट आंसर है, ये कहीं भी दिया हो आपको ये याद रहना है कि पूछा जा रहा है कि संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र का उच्चतम स्तर कौन सा होता है, तो मूल्यांकन जो है इसका उच्चतम स्तर होता है संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र का। यहाँ आप याद रखेंगे, ये कहीं पे दिया हो, ए ऑप्शन पे दे चाहे बी पे दे, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगले प्रश्न को देखते हैं। अगले प्रश्न में दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प शताब्दी स्तर पर शिक्षण को दर्शाता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है शिक्षक केंद्रित, दूसरा है शिष्य केंद्रित यानी शिक्षार्थी केंद्रित, तीसरा दिया गया है मुख्य अध्यापक केंद्रित, चौथा दिया गया है अनुभव के आधार पर। तो सही जवाब हमें बताना है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, शिक्षक केंद्रित। प्रश्न में हमसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प शताब्दी स्तर पर शिक्षण को दर्शाता है। तो शिक्षक केंद्रित जो विकल्प है इन सभी में से वो शताब्दी स्तर पर शिक्षण को दर्शाता है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। तो आइए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। सभी प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, न्यू पैटर्न से पैटर्न है, पैटर्न्स के क्वेश्चन है और आपको प्रीवियस ईयर के भी क्वेश्चन कराए जाएंगे टीचिंग एप्टीट्यूड से और सभी यूनिट से, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो सूची वन एक तरफ दिया गया है, मैचिंग वाला क्वेश्चन है, जैसा कि आप देख सकते हैं ऊपर दिया गया है कि सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करें। तो एक तरफ सूची वन दिया गया है, दूसरी तरफ सूची दो। पहले सूची में विशेषता दिया गया है, दूसरे सूची में दर्शन। तो आइए इसको मैच कर लेते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। थोड़ा सा आप अवेयर नहीं रहेंगे, मतलब आपका आंसर क्लियर नहीं रहेगा, तो आप इस प्रकार के प्रश्नों को जो है गलत कर जाएंगे। तो आइए इसको मैच कर लेते हैं। क्रिया करके सीखने का जो सिद्धांत है वो मैच करेगा किसके साथ आपका, तीसरे के साथ, व्यवहारवाद के साथ ये मैच करेगा। फिर दूसरा जो है आपका पर्यावरण के माध्यम से शिक्षा, ये जो है प्रकृतिवाद के साथ मैच करेगा। फिर उसके बाद जो तीसरा है वो आपका दूसरे के साथ मैच करेगा, यानी कि सत्य, सौंदर्य और भलाई की अनुभूति जो है आदर्शवाद के साथ मैच करेगा। और फिर यह दुनिया जिस रूप में अब है और यहाँ है, ये जो है यथार्थवाद के साथ मैच करेगा। तो इस प्रकार से जो है आप इसको मैच कर लेंगे और नीचे कूट दिया रहता है, अगर आपने जिस प्रकार से मैच किया है उसी प्रकार से आपको नीचे कूट मिल जाएगा और आपको डायरेक्ट उसको ट्रिक लगा देना है इन चारों ऑप्शन में से। तो इन चारों ऑप्शन में से जो है कि जिस प्रकार से आपने मिलाया है वो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा उस प्रकार से, यानी कि पहले का तीसरा, दूसरे का पहला और तीसरे का दूसरा और चौथे का चौथा, तो आपका ये ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो है आप मैचिंग वाले प्रश्नों को आसानी के साथ सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो जैसे कि मैचिंग वाले क्वेश्चन में चार ऑप्शन दिए रहते हैं, तो चार ऑप्शन में से आप तीन करेक्टली अगर कर लेते हैं, मिलान यानी मैच कर लेते हैं, तो चौथा आप जानते हैं आसानी के साथ वो आप मैच कर सकते हैं। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं।
अगले प्रश्न को देखते हैं। अगले प्रश्न में दिया गया है कि बौद्धिक कौशल किस ज्ञान क्षेत्र के द्वारा प्रतिबिंबित होते हैं। तो चार ऑप्शन दिया गया है, इसको देख लेते हैं। पहला दिया गया है संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र से, दूसरा दिया गया है भावनात्मक ज्ञान क्षेत्र से, तीसरा दिया गया है क्रियात्मक ज्ञान क्षेत्र से, चौथा दिया गया है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हमें सही जवाब बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा हमारा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर हो जाएगा संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र से। प्रश्न में पूछा गया है कि बौद्धिक ज्ञान सॉरी बौद्धिक कौशल किस ज्ञान क्षेत्र द्वारा प्रतिबिंबित होते हैं, तो संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र से जो है बौद्धिक कौशल जो है ज्ञान क्षेत्र होता है वो प्रतिबिंबित होता है संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र के द्वारा। तो आइए अगले प्रश्न को देख लेते हैं। अगले प्रश्न में दिया गया है कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा दृष्टिकोण, मूल्यों और हितों को प्रतिबिंबित सॉरी प्रतिबिंबित किया जाता है। पहला ऑप्शन दिया गया है संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र से, दूसरा ऑप्शन दिया गया है भावनात्मक ज्ञान क्षेत्र से, फिर तीसरा दिया गया है क्रियात्मक ज्ञान क्षेत्र से, चौथा दिया गया है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर आपको बताना है। तो इसका जो सही जवाब हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, भावात्मक ज्ञान क्षेत्र से। प्रश्न में हमसे यही पूछा गया है कि किस इन सभी में से किसके द्वारा दृष्टिकोण, मूल्यों और हितों को प्रतिबिंबित किया जाता है, तो भावात्मक ज्ञान क्षेत्र से। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगले प्रश्न को देखते हैं हम। इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा ज्ञान क्षेत्र शारीरिक कौशल के साथ संबंधित है। पहला ऑप्शन दिया गया है संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र, दूसरा ऑप्शन है भावनात्मक ज्ञान क्षेत्र या भावात्मक ज्ञान क्षेत्र, तीसरा दिया गया है मनोसंचलित ज्ञान क्षेत्र। यहाँ टाइप में मिस्टेक है, यहाँ पे मनो इस प्रकार से होगा, मनोसंचलित ज्ञान क्षेत्र। चौथा दिया गया है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हमें सही जवाब बताना है इस क्वेश्चन का। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, मनोसंचलित ज्ञान क्षेत्र से। प्रश्न में पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा ज्ञान क्षेत्र शारीरिक कौशल के साथ संबंधित है, तो मनोसंचलित ज्ञान क्षेत्र जो है वो शारीरिक कौशल के साथ संबंधित है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक उदाहरण संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र के रूप में उद्धृत किया जाता है। पहला ऑप्शन दिया गया है किसी विषय सॉरी किसी विशेष विषय का वर्णन करना, दूसरा दिया गया है फोटो फिल्म का विकास करना, तीसरा दिया गया है निबंध लिखना, चौथा दिया गया है अनुरक्षण का उत्तरदायित्व लेना। तो इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा किसी विशेष विषय का वर्णन करना। क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि इनमें से कौन सा एक उदाहरण संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र के रूप में उद्धृत किया जाता है, तो किसी विशेष विषय का वर्णन करना जो है संज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र के रूप में जो है उद्धृत किया जाता है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। सभी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। आप थोड़ा सा पहले से प्रिपरेशन को बेहतर करें, यानी प्रश्नों की प्रैक्टिस जो है आप एक दो महीने पहले से स्टार्ट करें। ऐसा होता है विद्यार्थियों में कि वो जब एग्जाम एकदम क्लोज हो जाता है, यानी कि पंद्रह ब-, पंद्रह दिन बचते हैं, दस दिन बचते हैं, तो बहुत सारी प्रैक्टिस करते हैं, तो आप अचानक से बहुत कम समय आपके पास बचा होता है, तो आप उतने मतलब कम समय में आप जो है बहुत सारा क्वेश्चन नहीं कवर कर सकते हैं। तो आप पहले से ही प्रैक्टिस अच्छी करें ताकि आप एग्जाम में जो है बढ़िया के बढ़िया से जो है ना क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकें। तो आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा इसमें दिया गया है, उसको भी देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किसको शिक्षण के संदर्भ में मनोसंचलित के उदाहरण के रूप में लिया जा सकता है इन चारों ऑप्शन में से। पहला दिया गया ऑप्शन पर्यावरण प्रदूषण के लिए जागरूकता को दर्शाना, दूसरा दिया गया है प्रयोग करना, तीसरा दिया गया है दो प्रयोगों के परिणामों का लेखा करना, चौथा दिया गया है एक कहानी का वर्णन करना। तो इसमें जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, प्रयोग करना। प्रश्न में हमसे यही पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किसको शिक्षण के संदर्भ में मनोसंचलित के उदाहरण के रूप में लिया जा सकता है, तो प्रयोग करना जो है लिया जा सकता है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। हमारा अगला प्रश्न जो है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है, हमें बताना है चारों ऑप्शन में से ऐसा कौन सा कथन है जो असत्य है। पहला दिया गया है शिक्षा और शिक्षण एक ही अवधारणा है। दूसरा दिया गया है शिक्षा और शिक्षण में अंतर है। तीसरा दिया गया है शिक्षक शिक्षा और प्रशिक्षण और अनुसंधान की तुलना में एक व्यापक शब्द है। चौथा दिया गया है उपरोक्त में से सभी। तो इसमें सही आंसर हमें बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का वो है हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ये कथन जो है आपका असत्य है पूरी तरह से, यानी कि शिक्षा और शिक्षण एक ही अवधारणा है, ये गलत है पूरी तरह से। बाकी जितने भी आपके स्टेटमेंट्स या कथन है वो पूरी तरह से ट्रू हैं, यानी कि सही हैं। तो इस प्रकार के भी प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। तो अगर आपका कॉन्सेप्ट सही है चीज़ों के बारे में, यानी कॉन्सेप्ट के बारे में अच्छे से जानकारी है, तो आप इस प्रकार के प्रश्न को गलत नहीं कर पाएंगे। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगले प्रश्न में हमसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण के क्षेत्र में विशेषज्ञता को दर्शाता है।
पहला ऑप्शन है अवधारणाओं का ज्ञान होना, दूसरा ऑप्शन है शिक्षण कौशल होना, तीसरा ऑप्शन है निर्णय लेने का कौशल होना, डी ऑप्शन है उपरोक्त में से सभी। तो इसमें से सही आंसर हमें बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त में से सभी, क्योंकि प्रश्न में पूछा गया है हमसे कि निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण के क्षेत्र में विशेषज्ञता को दर्शाता है। तो ये तीनों आपका जो है ऑप्शन सही हो जाएगा। पहला जो है अवधारणाओं का ज्ञान होना जरूरी है कि आपके पास जो है जितनी भी, जिस भी विषय के आप विशेषज्ञ हैं तो उसमें जितने भी कॉन्सेप्ट या अवधारणाएं दी गई हैं उनका ज्ञान होना बहुत ही अच्छा, मतलब बहुत ही ज़रूरी है आपके लिए। दूसरा जो ऑप्शन है शिक्षण का कौशल होना, यानी कि बेहतरीन तरीके से आप उस कॉन्सेप्ट को पढ़ा सकते हैं, उसका भी स्किल होना बहुत ज़रूरी है। तीसरा जो है निर्णय लेने का कौशल, और ये भी जो है बहुत ज़रूरी है आपके लिए। तो इस प्रकार से जो है ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। अगले प्रश्न में दिया गया है कि निम्न में से किस प्रकार का व्यक्तित्व शिक्षण के दृष्टिकोण से सबसे अधिक अनुपयुक्त है। पहला ऑप्शन दिया गया है इसमें जो एक कठोर अनुशासन है, दूसरा ऑप्शन है जो अपने विषय को अच्छी तरह से जानता है, तीसरा ऑप्शन दिया गया है जिसकी शिक्षण में कोई अभिरुचि नहीं है, चौथा है जो नैतिक मूल्यों को सिखाता है। तो इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा इस प्रश्न का वो जो है आपका ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, जिसकी शिक्षण में कोई अभिरुचि नहीं है। प्रश्न में हमसे यही पूछा जा रहा है कि निम्न में से किस प्रकार का व्यक्तित्व शिक्षण के दृष्टिकोण से सबसे अधिक अनुपयुक्त है। तो जिसकी शिक्षण में कोई अभिरुचि नहीं है, तो ये हमारा स्टेटमेंट जो है पूरी तरह से गलत है इन सभी ऑप्शन में से। बाकी आपका सही है जो एक कठोर अनुशासन है, बी जो है आपका जो अपने विषय को अच्छी तरह से जानता हो, और डी जो है जो नैतिक मूल्यों को सिखाता हो। तो ये तीनों आपका सही हो जाएगा और इन चारों ऑप्शन में से आपका जो तीसरा ऑप्शन है वो पूरी तरह से गलत है और हमें गलत को ही फाइंड आउट करना था। अगले प्रश्न को देखते हैं। अगले प्रश्न में हमसे पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन से अध्यापन के सिद्धांत हैं इन सभी में से। पहला जो दिया गया है मनोवैज्ञानिक से तार्किक की ओर, दूसरा दिया गया है विश्लेषण से संश्लेषण की ओर, तीसरा दिया गया है मूर्त से अमूर्त की ओर, चौथा दिया गया है प्राकृतिक का पालन करना। तो नीचे हमें कुछ इसके स्टेटमेंट्स या कूट दिए गए हैं कि इनमें से कौन से सही हैं, मतलब कौन-कौन से अध्यापन के सिद्धांत हैं, यह हमें बताना है। तो इसमें जो सही आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त में से सभी। ये सभी जो है आपके अध्यापन के सिद्धांत हैं, अध्यापन के दौरान इनका यूज किया जाता है। पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, यानी कि पहला जो है मनोवैज्ञानिक से तार्किक की ओर, दूसरा जो है विश्लेषण से संश्लेषण की ओर, तीसरा जो है मूर्त से अमूर्त की ओर, और चौथा जो है प्राकृतिक का पालन करना। ये चारों आपका सही है। इस प्रकार से जो है ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं।
अगले प्रश्न में हमसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प विश्लेषण यानी कि एनालिसिस के अर्थ को दर्शाता है। तो इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, संघटक भाग में एक समस्या का हल ढूँढने की क्षमता से। सॉरी, मैंने ऑप्शन नहीं बताया, डायरेक्ट आपको आंसर बता दिया जल्दीबाजी में, बट इसका जो है आपका राइट आंसर ये हो जाएगा, संघटक भाग में एक समस्या का हल ढूँढने की क्षमता से। प्रश्न में हमसे यही पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है विश्लेषण यानी कि एनालिसिस के अर्थ को दर्शाता है। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आपको तीन और ऑप्शन दिए रहेंगे, बट आपका जो राइट आंसर होगा उसी को आपको चूज करना है या ट्रिक करना है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगले प्रश्न में हमसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से शब्द कक्षा शिक्षण में विषय वस्तु को सरल ढंग से प्रस्तुत करने के नियमों के लिए प्रयुक्त किए जाते हैं। पहला ऑप्शन दिया गया है शिक्षण विधि, दूसरा दिया गया है शिक्षण तकनीकी, तीसरा दिया गया है शिक्षण सिद्धांत, चौथा दिया गया है शिक्षण रणनीति। तो इसमें से हमें बताना है सही आंसर को। तो इसमें जो सही जवाब हो जाएगा इस क्वेश्चन का वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, शिक्षण सिद्धांत। थोड़ा सा यहाँ पे ऑप्शन टाइप करने में मिस्टेक है, बट आपका शिक्षण सिद्धांत राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन में हमसे यही पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन से शब्द कक्षा शिक्षण में विषय वस्तु को सरल ढंग यानी कि आसानी से प्रस्तुत करने के नियमों के लिए प्रयुक्त यानी उपयोग में लिया जाता है, तो वो है शिक्षण सिद्धांत। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। बी दिया हो या ना दिया हो, लेकिन आपको इतना याद रहना चाहिए शिक्षण सिद्धांत आपका राइट आंसर है। ये ऊपर भी दे सकता है, ए पे, सी पे भी दे सकता है, डी पे भी दे सकता है, लेकिन आपको ये राइट आंसर पता रहना चाहिए। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प शिक्षक को कम विद्यार्थी वाली कक्षा में शिक्षण को अधिक प्रभावी बनाने के लिए प्रयोग में लाना चाहिए। पहला ऑप्शन दिया गया है अधिगम संबंधित समस्याओं की पहचान करना, दूसरा दिया गया है छात्रों पर व्यक्तिगत ध्यान देना, तीसरा दिया गया है अनुदेशन को छात्रों के बीच की विभिन्नताओं को ध्यान में रखकर बनाना, चौथा दिया गया है उपरोक्त में से सभी। तो सही आंसर हमें बताना है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त में से सभी, यानी कि सभी ये आपका राइट हो जाएगा प्रश्न के अकॉर्डिंग। प्रश्न में हमसे यही पूछा गया, एक बार आप प्रश्न को अच्छे से देख लें। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प शिक्षक को कम विद्यार्थी वाली कक्षा में शिक्षण को अधिक प्रभावी बनाने के लिए प्रयोग में लाना चाहिए। तो पहला जो है अधिगम संबंधी समस्याओं की पहचान करना, यानी कि अधिगम से संबंधित कौन-कौन सी ऐसी समस्याएँ उत्पन्न हो रही हैं उसको फाइंड आउट करना, पहचान करना उसकी। दूसरा जो है छात्रों को व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना, यानी छात्रों पर व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना। तीसरा जो है अनुदेशन को छात्रों के बीच की विभिन्नताओं को ध्यान में रखकर बनाना। तो इस प्रकार से जो है आपका ऑप्शन नंबर डी यानी कि उपरोक्त में से सभी जो है सही हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं और इस वीडियो का वो लास्ट प्रश्न होगा।
अगले प्रश्न में हमसे पूछा जा रहा है इस समय कि निम्न में से शिक्षण स्वयं व्यवसाय के प्रारंभ में सबसे महत्वपूर्ण एकल कारक कौन सा है इन चारों ऑप्शन में से। तो इसका ऑप्शन दिया गया है शिक्षक की सराहनीय अकादमिक पृष्ठभूमि, दूसरा है संचार कौशल, तीसरा है शिक्षक को अपना व्यक्तित्व और क्षमता को शिक्षा और छात्रों से संबंधित करना, चौथा दिया गया है आयोजन क्षमता। तो इसमें से जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, शिक्षक को अपना व्यक्तित्व और क्षमता को शिक्षा और छात्रों से संबंधित करना जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न में हमसे यही पूछा गया है कि निम्न में से शिक्षण स्वयं व्यवसाय के प्रारंभ में सबसे महत्वपूर्ण एकल कारक कौन सा है, यानी फैक्टर कौन सा है। तो शिक्षक को अपना व्यक्तित्व और क्षमता को शिक्षा और छात्रों से संबंधित करना जो है एकल कारक के रूप में है। तो उम्मीद करता हूँ कि सारे क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे, इंपॉर्टेंट हैं सभी क्वेश्चन, टीचिंग एप्टीट्यूड से ये सारे क्वेश्चन हैं और ये नए पैटर्न के क्वेश्चन हैं। इसके साथ साथ जो है आपके जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं टीचिंग एप्टीट्यूड को, टीचिंग एप्टीट्यूड के, उसको भी जो है कराया जाएगा। वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में से भी एक दो क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं। अगर आपने एक दो बार एग्जाम दिया है, अगर किसी कारणवश से नहीं क्वालिफाई हुआ तो आपने देखे होंगे कि प्रीवियस ईयर से भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं ज़्यादातर। तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को आप अच्छे से सॉल्व आउट करें, ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो आप जो है डीआई वाले चैप्टर को भी अच्छे से लगाएं। फिर उसके बाद रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन वाला चैप्टर है, ये दो चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। इनमें से पाँच पाँच सॉरी पाँच प्रश्न बन जाते हैं, तो इसको आप बहुत ही अच्छे से तैयार करें। तो उम्मीद करता हूँ कि सारा क्वेश्चन जो है बहुत ही अच्छा होगा आपके लिए। और इसी प्रकार से जो है हम वीडियो आपको प्रोवाइड करेंगे प्रैक्टिस सेट के, क्योंकि बहुत ज़रूरी है प्रैक्टिस सेट। जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस सेट करेंगे, प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे, अपने से खुद से ट्राई करेंगे, वो बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी आपके एग्जाम में। तो आपके पास दो अढ़ाई महीने जो भी टाइम बचा हुआ है, तो आप उसको जो है कोशिश करें कि जितने भी क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करें, मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करें। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करें, नए प्रैक्टिस सेट मिलते हैं मार्केट में, उनको लेकर सॉल्व करें। अगर ऑनलाइन कहीं से मिल रहे हैं तो उसको सॉल्व करें। अगर जिनके पास जो परचेज नहीं कर सकते हैं उनके लिए तो हम कंप्लीट करा ही रहे हैं, प्रैक्टिस सेट के वीडियो बना के उनको प्रोवाइड कर ही रहे हैं। तो आज के वीडियो में फ्रेंड्स बस इतना ही, लेकिन अगर वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक ज़रूर करें। आपके एक लाइक से हमें बहुत सारा अप्रिसिएशन मिलता है, यानी कि लगता है कि आप वीडियो को देख रहे हैं और आपके लिए कंटिन्यूअस वर्क करना चाहिए। तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें, वीडियो को शेयर करें मैक्सिमम दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी इस वीडियो के थ्रू हेल्प मिल सके, क्योंकि जो भी कंटेंट हम प्रोवाइड करते हैं आपके लिए वो सभी फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। तो आप इसका लाभ पूरी तरह से खुद भी उठाएं और दूसरों को भी शेयर करें ताकि वो भी इसका लाभ उठा सकें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।